ॐ नमः शिवाय मित्रों, नर्मदेश्वर शिवलिंग आर्ट में आपका स्वागत है। मैं हूं Hemant namdev. आज हम आपको नर्मदा जी के विभिन्न शिवलिंगों के बाबा बर्फानी स्वरूप के दर्शन करवाएंगे। जी हाँ, आप देख सकते हैं कि यह एक बाबा बर्फानी नर्मदेश्वर शिवलिंग है। इसमें आप ओमकार की आकृति स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। यह एक पूर्ण रूप से बाबा बर्फानी शिवलिंग है। यह एक त्रिनेत्रधारी नर्मदेश्वर शिवलिंग है। आप देख सकते हैं कि इसमें बीच में भगवान भोलेनाथ का तीसरा नेत्र किस प्रकार विद्यमान है। जी हाँ, यह बिल्कुल प्राकृतिक है और यह एक बर्फानी त्रिनेत्रधारी नर्मदेश्वर शिवलिंग है। यह एक जटाधारी नर्मदेश्वर शिवलिंग है। जी हाँ, आप इसमें देख सकते हैं कि किस प्रकार बाबा बर्फानी नर्मदेश्वर शिवलिंग में ऊपर पूर्ण रूप से गोलाकार जटा विद्यमान है। यह पूरी गोल एवं पूरी ओर शिवलिंग की फैली हुई है। यह एक अद्भुत महाकालेश्वर शिवलिंग है। जी हाँ, आप महाकालेश्वर जी का स्वरूप इस शिवलिंग में पूर्ण रूप से देख सकते हैं कि किस प्रकार इसका पूर्ण कलर भगवान महाकालेश्वर जी के बिल्कुल समान है। यह एक महाकालेश्वर नर्मदेश्वर शिवलिंग है। यह एक बर्फानी जनेऊधारी नर्मदेश्वर शिवलिंग है। जी हाँ, इस संपूर्ण शिवलिंग में गोलाकार जनेऊ बनी हुई है। इस शिवलिंग के चारों ओर घुमाने पर आप देख सकते हैं कि पूरे शिवलिंग में भगवान भोलेनाथ की संपूर्ण जनेऊ स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही है। यह एक पूर्ण रूप से जनेऊधारी बर्फानी नर्मदेश्वर शिवलिंग है। अब आपको एक बहुत ही सुंदर शिवलिंग के दर्शन करवाते हैं। आप देख सकते हैं कि यह बर्फानी होने के साथ साथ एक अर्धनारेश्वर नर्मदेश्वर शिवलिंग है। जी हाँ, इसमें आप भगवान भोलेनाथ एवं पार्वती दोनों के स्वरूप स्पष्ट रूप से देख सकते हैं एवं इसमें दोनों के अलग अलग रूप आप स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। यह एक बर्फानी अर्धनारेश्वर नर्मदेश्वर शिवलिंग है जो कि देखने में बहुत ही अद्भुत एवं सुंदर है। यह एक तिलकधारी नर्मदेश्वर शिवलिंग है। जी हाँ, आप भगवान भोलेनाथ के मस्तक पर यह लगा तिलक स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। यह भी एक बर्फानी स्वरूप है, परंतु बर्फानी होने के साथ साथ इस शिवलिंग पर मस्तक पर भगवान भोलेनाथ का तिलक स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है। यह शिवलिंग भी देखने में अत्यंत सुंदर एवं बहुत अद्भुत है।
समस्त प्रकार के नर्मदेश्वर शिवलिंग लेने के लिए संपर्क करें। ॐ नमः शिवाय।